नमस्कार मित्रों, Gyan Vikas चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में बहुचर्चित फिल्म Slumdog Millionaire पर आधारित पाठ्य सामग्री है। यह बीयू पाठ्यक्रम को ध्यान में रखकर बनाई गई है। छात्र इस प्रारूप का अनुसरण उत्तर लिखने के लिए कर सकते हैं। फिल्म समीक्षा लिखने के प्रश्न पर अधिकतर छात्र फिल्म की कहानी का सारांश लिख देते हैं। छात्रों, इससे आपको कुछ अंक तो मिल जाएंगे, किंतु आपकी रचनात्मकता दृष्टिकोण में कोई बढ़ोतरी नहीं होगी। इस वीडियो में गागर में सागर भरने का प्रयास किया गया है। मुझे विश्वास है कि यह वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगेगी और उपयोगी भी। अब हम देखते हैं इसमें किन बिंदुओं को शामिल किया गया है जो यहाँ पर प्रस्तुत किए गए हैं। पुरस्कार सम्मान, इस फिल्म को अनेकों पुरस्कार मिले जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, और कुछ क्लिपिंग्स का यहाँ कोलाज बनाया गया है। फिल्म की कास्टिंग है, इसके मुख्य कलाकार हैं dev Patel, जिसका नाम है Jamal Malik, और Jamal Malik के बचपन का रोल किया है आयुष महेश खंडेकर ने, छोटा Jamal. इस प्रकार अनेकों इसमें कलाकार हैं जिनके चरित्र और कलाकार के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। कहानी लिखी है Vikas Svarup ने और अन्य किन लोगों ने योगदान दिया है यहाँ पर लिखा गया है। अब हम Prastavana की ओर बढ़ते हैं। डैनी बायल द्वारा निर्देशित फिल्म Slumdog Millionaire ने झुग्गी झोपड़ी में रहने वालों की वास्तविकता, उनके सपने अंधेरे से उजाले की ओर जाने के प्रयास और जिंदगी के अनुभवों से मिले ज्ञान को सकारात्मक ढंग से प्रस्तुत करने की कोशिश की है। निर्देशक डैनी बायल ने बॉलीवुड फिल्म की तरह फिल्म बनाई है जिसमें एक प्रेम कहानी है। स्क्रीन लेखक शमौन विफोय एक ऊर्जावान पटकथा लेखक हैं। वह ज़रूर बॉलीवुड के एक बड़े प्रशंसक रहे होंगे, इसलिए उन्होंने बॉलीवुड के अनुसार एक कसी हुई पटकथा लिखी है। यह फिल्म उन लोगों के लिए आशा की किरण लगती है जो ज़िंदगी में प्यार और सुख संपत्ति के लिए के मामले में दुर्भाग्यशाली हैं। फिल्म में मुंबई की गंदी गलियां को दिखाया गया है जो कि एक सच्चाई भी है। विरोध का स्वर इसलिए उठ रहा है कि किसी गोरे व्यक्ति ने इस फिल्म को बनाया है तो यह दोहरी मानसिकता की निशानी है। 2009 23 जनवरी को पूरे भारत में फिल्म की तीन सौ इक्यावन प्रिंट रिलीज़ की गई। पहले सप्ताह में इसने 22 लाख डॉलर की कमाई की। पहले सप्ताह में सिनेमा की 25% सीटें खाली थी, दूसरे सप्ताह में 50%। हालांकि भारतीय फिल्मों के लिहाज से इसे बॉक्स ऑफिस पर सफल फिल्म नहीं माना जा सकता है। अब हम कहानी की ओर बढ़ते हैं।
मुंबई की गंदी बस्तियों में रहने वाला 18 वर्षीय अनाथ Jamal के पास एक भी पैसा नहीं है, लेकिन एक घंटे में उसकी किस्मत बदल जाती है। भारत के सबसे लोकप्रिय game game show Who Wants to be a Millionaire की खिताबी रकम से वह सिर्फ एक प्रश्न दूर है। लेकिन Jamal की ज़िंदगी में कुछ भी आसान नहीं रहा है और यह भी आसान नहीं था। उसे धोखाधड़ी के आरोप में पुलिस गिरफ्तार कर लेती है। Jamal से पूछताछ होती है। पुलिस को यकीन नहीं होता कि Jamal को इतना ज्ञान है कि इस गेम के में इतना आगे तक जाए। Jamal इन्हें यकीन दिलाने के लिए अपनी कहानी बचपन से सुनाता है, जिसमें बचपन में हुए हमले में Jamal की माँ की हत्या हो गई थी। कम उम्र में ही Jamal और उसके बड़े भाई Saleem गलत आदमियों के हाथ लग जाते हैं। Jamal की मुलाकात लतिका से होती है, वह उसे चाहने लगता है, लेकिन इसके बाद भी कई मुश्किलें उसका इंतज़ार कर रही थी। तमाम मुश्किलों से लड़ते हुए Jamal को ज़िंदगी में कई जगह पर भटकते हुए रहना पड़ता है और हर जगह से उसकी कुछ यादें जुड़ी हुई है। इन्हीं यादों में से गेम शो में पूछे जाने वाले प्रश्नों के जवाब होते हैं। पूरी फिल्म के में दर्शक को बांध कर रखती है। एक भी ऐसा क्षण नहीं आता जब आप बोरियत महसूस करें। जब Jamal और लतिका एक होते हैं तो उनके साथ दर्शक भी खुशी महसूस करते हैं, क्योंकि उन्होंने इसके पहले कई मुसीबतों का सामना किया है। यही मुख्य वजह है कि Slumdog Millionaire इतनी पसंद की जा रही है। पहला प्रश्न है अमिताभ बच्चन की एक फिल्म के बारे में। अब यह तो किसी भी भारतीय को मालूम होगा, पर उस प्रश्न के उत्तर को सबसे अधिक नाटकीय रूप दिया गया। Jamal अमिताभ बच्चन का कितना बड़ा फैन है यह दिखाने के लिए कहानी फ्लैशबैक में जाती है। Jamal के बचपन का दृश्य आता है कि वह Jamal हवाई अड्डे के पास एक कूड़े के बड़े ढेर के बीच बने शौचालय में बैठा फुर्सत से मल त्याग कर रहा है। उसका बड़ा भाई Saleem, जो कि बिजनेस माइंडेड है, बाहर किसी ग्राहक से पैसे ले चुका है उस शौचालय के इस्तेमाल के लिए, पर Jamal है कि निकलने का नाम नहीं लेता। ग्राहक छूट जाता है और गुस्से में Saleem अपने भाई Jamal को शौचालय के अंदर ही बंद करके चला जाता है। इतनी देर में बाहर शोर मच जाता है कि अमिताभ बच्चन का हेलीकॉप्टर पास के ग्राउंड पर लैंड कर रहा है। अब तो Jamal को बाहर निकलना ही है। बहुत कोशिश करने के बाद वह नहीं निकल पाता है तो अंत में नीचे मल से भरे गड्ढे में कूद जाता है और सिर से पैर तक मल में सना हुआ दौड़ता है अमिताभ का ऑटोग्राफ लेने के लिए। ऑटोग्राफ तो मिल जाता है, पर जल्द ही उसका भाई उस ऑटोग्राफ किए हुए फोटो को सस्ते में बेच देता है।
इस तरह हर प्रश्न के साथ कहानी आगे बढ़ती है। फिल्म में रोमांच है, रोमांस है, बढ़िया अदायगी है, सबसे अच्छा है, बस केवल सब कुछ अच्छा है, बस केवल यही अच्छा नहीं लगता कि हॉलीवुड को भारत का अच्छा पहलू दिखाने में क्या दिक्कत है। कुल मिलाकर फिल्म देखने लायक है, बस दिल कड़ा करके जाना होगा हॉल में माया नगरी की बदसूरती देखने के लिए। भारत में तेईस जनवरी को स्लमडॉग करोड़पति के नाम से फिल्म का हिंदी रूपांतरण रिलीज किया गया। अब हम अभिनय की ओर बढ़ते हैं। अभिनय के मामले में कोई भी कलाकार कमजोर नहीं रहा है। Anil Kapoor और Irfan Khan तो अनुभवी हैं, लेकिन dev Patel और Frida Pinto का अभिनय भी हर लिहाज से उत्तम है। Saleem और Jamal का किरदार निभाने वाले बाल कलाकार भी शानदार अभिनेता सिद्ध हुए हैं। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि उत्तम अभिनय के लिए भी फिल्म को ज़रूर देखने योग्य है। बाल कलाकार जो कि पेशे से कलाकार नहीं हैं, उम्दा अनुभव अभिनय करते हैं। अब हम पाठ्य सामग्री में आगे बढ़ें, उससे आपसे एक निवेदन है कि पाठ्य सामग्री आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें, अपने बहुमूल्य सुझाव दें, अन्य सामग्री की आवश्यकता हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे अधिक से अधिक लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके। अब हम निर्देशन की ओर बढ़ते हैं। यह फिल्म पूरी तरह से भारतीय फिल्म से प्रेरित है। फिल्म के सह निर्देशक लवलीन टंडन ने इस फिल्म को व्यावसायिक हिंदी सिनेमा को समर्पित किया है। लवलीन सिंह का कहना है कि पटकथा लेखक ब्यूफाई ने इस फिल्म को लिखने से पहले Saleem जावेद की फिल्मों की गहराई से अध्ययन किया है। बायल ने ही डी कंपनी, अंडरवर्ल्ड और इसमें व्याप्त क्रूरता को भी देखा है। बायल का कहना है कि स्लमडॉग से शुरुआती दृश्यों में पुलिस वाले द्वारा बच्चों को खदेड़ने का दृश्य फिल्म ब्लैक फ्राइडे से प्रेरित होकर रखा होगा। बायल दीवार को विशुद्ध रूप से भारतीय सिनेमा मानते हैं। इस फिल्म में अमिताभ का चरित्र गैंगस्टर हाजी मस्तान से प्रेरित लगता है। स्लमडॉग की शुरुआत में Jamal को अमिताभ का ऑटोग्राफ लेते हुए दिखाया गया है। Anil Kapoor बतलाते हैं कि फिल्म के कुछ दृश्य दीवार फिल्म से प्रेरित होकर फिल्माए गए हैं। निर्देशक और लेखक के अलावा A.R.Rahman के संगीत को भी श्रेय दिया जाना चाहिए। फिल्म का पार्श्व संगीत फिल्म को अधिक अतिरिक्त धार प्रदान करता है। मुंबई की गलियों को कैमरे में बेहतरीन तरीके से पकड़ा है। निर्देशक की छोटी सी बात कि फिल्म की शुरुआत में Saleem और Jamal के पीछे एक कांस्टेबल भागता है, वो दृश्य देखने लायक है। अब हम उपसंहार की ओर बढ़ते हैं।
फिल्म व्यग्र और अतिशयोक्तिपूर्ण महानगर मुंबई और दुनिया की सबसे उर्वर फिल्म इंडस्ट्री बॉलीवुड के प्रति बायल का स्तुतिगान भी है। मुझे बायल की फिल्म में गंदी बस्ती में रहने वाले बच्चों की सहनशक्ति और गंदी बस्ती के जीवन की अच्छाइयों के चित्रण से कोई परेशानी नहीं है। ये तो कभी न बदलने वाली लोकप्रिय पूर्वी रूढ़िवादी धारणा का हिस्सा है। गरीब यानी गंदी बस्ती यानी गंदे मुस्कुराते बच्चे, हम इन बातों से बखूब बखूबी वाकिफ हैं। दरअसल ऐसा लगता है कि भारतीयों ने भी पश्चिमी फिल्मकार द्वारा भारत की बेबस गरीबी के की निर्मित छवि को स्वीकार कर लिया है। ऐसा लगता है कि बायल एक बॉलीवुड फिल्म बनाने की कोशिश कर रहे थे कि बिछड़े गरीब भाई एक तरफा प्यार और उस पर वास्तविकता का ढेर सारा तड़का। पर अंततः यह उस शैली की एक अपरिपक्व नकल है जिसे सिर्फ भारतीय ही उस उत्साह से व आवेग से बना सकते हैं जिसकी वह हकदार है। फिल्म में वास्तविकता बस सतही है और कुछ शानदार अभिनय की वजूद बावजूद कथानक का स्टाइल हावी हो रहता है। यह फिल्म मुझे उस तरह से बांधे नहीं रख पाती जिस प्रकार 2002 में बनी रियो ने सिटी ऑफ द गॉड ने बाँध रखा था। शानदार संपादन, चपल छायांकन की बदौलत स्लमडॉग के दृश्यों की तेज गति अचंभित करती है। वे भड़कीली है पर उतनी भी नहीं कि बॉलीवुड से टक्कर ले सके। अब हम विशेषता की ओर बढ़ते हैं। इसमें सबसे बड़ी विशेष बात है कि रिलीज़ होने के बाद इसकी व्यापक आलोचना हुई। कई लोगों ने फिल्म के खिलाफ कोर्ट में जनहित याचिका दायर की। फिल्म पर देश की गरीबी को विदेश विदेशी नज़रिए से देखने और दिखाने का आरोप लगाया गया। स्लम डेवलपर्स वेलफेयर ग्रुप ने फिल्म के संगीतकार A.R.Rahman और अभिनेता Anil Kapoor के खिलाफ मानहानि का दावा भी किया। इन पर आरोप लगाया कि फिल्म में झुग्गी झोपड़ी में रहने वालों को गलत तरीके से दिखाया गया है, जो कि मानवाधिकार का उल्लंघन है। फिल्म में स्लमडॉग शब्द के इस्तेमाल पर भी ऐतराज जताया गया। सामाजिक कार्यकर्ता निकोलस अल्मेदा ने निजी फायदे के लिए गरीबों के शोषण के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। उन्होंने स्लमडॉग शब्द को गरीबों के लिए अपमानजनक बताया। इस तरह फिल्म इस तरह फिल्म के प्रदर्शन से दूसरे भागों में भी इस तरह विरोध का प्रदर्शन देश के दूसरे भागों में भी हुआ। हिंदू जनजागृति समिति ने फिल्म में राम दिखा को दिखाने पर भी ऐतराज किया और स्लमडॉग की सफलता के बाद फिल्म के फिल्म तो मालामाल हो गई, किंतु लागत से दस गुना से भी ज़्यादा पैसे कमाए, लेकिन फिल्म के बाल कलाकार आज भी उसी स्लम में रहते हैं जहां वे पहले रहते थे। जानकर आश्चर्य होता है कि फिल्म के इन बाल कलाकारों को महज कुछ रुपए पर फिल्म में काम करवाया गया। फिल्म में रुबीना अली और हरुद्दीन इस्माइल को एक आम मजदूर के महज से महज तीन गुना ज़्यादा मजदूरी दी गई। और यह एक सशक्त संदेश भी देती है, जीवन सबसे बड़ा विद्यालय है। जिंदगी हर पल कुछ न कुछ सिखाती है। केवल किताबी ज्ञान जीवन में उतना मददगार नहीं होता जितना कि किताबी ज्ञान के बिना भी बहुत कुछ किया जा सकता है और कमाया जा सकता है, जैसा कि Jamal ने कर दिखाया। इस प्रकार कहानी की विशेषता, फिल्म की विशेषता भी पूर्ण होती है यहाँ पर। और अंत में आपसे फिर से निवेदन है, इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट लिखें। धन्यवाद।